जय हिंद दोस्तों, उड़ान डिफेंस लखीमपुर में आप सभी का स्वागत है। उड़ान डिफेंस अकादमी, जहां होती हैं सभी फोर्स से संबंधित physical एवं written की संपूर्ण तैयारी। दोस्तों, आज का टॉपिक बड़ा ही महत्वपूर्ण होने वाला है। ये वीडियो अंत तक जरूर देखें, क्योंकि आज का वीडियो हम लेके आए हैं आपको दिन भर थकान क्यों आती है, क्या कारण है इसके बारे में और इसका क्या समाधान हो सकता है। तो दोस्तों, क्या आपको भी रनिंग के बाद दिन भर थका थका महसूस करते हैं? दिन भर आपको नींद आती रहती है, दिन भर आपको एनर्जी डाउन रहती है? तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो, आपका बिना कोई समय गंवाए हुए। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो हमारा अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि ये वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। दोस्तों, आपको समाधान बताने से पहले इसका कारण बता देता हूँ कि क्या कारण हो सकते हैं, क्योंकि जब कारण पता होंगे तभी समाधान आप खुद निकाल सकेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहला कारण है पूरी नींद ना लेना। देखिए, जब आप अच्छे से सात से आठ घंटा नहीं सोते हैं तो आपको दिन भर नींद आएगी। एज अ स्पोर्ट्स पर्सन आप दिन भर अपना आपको थका थका महसूस करेंगे, आपको दिन भर कमजोरी लगेगी। तो कम से कम सात से आठ घंटे ज़रूर सोएं। आप अगर कम सोते हैं तो आपको दिन में नींद आएगी आएगी। और एक जो लोग physical करते हैं, जिनको भागदौड़ भरी, जो भागदौड़ ज़्यादा करते हैं, physical जिनका ज़्यादा है, तो वो लोग कम से कम सात से आठ घंटे की नींद पूरी पूरी लें। अब दूसरा है दोस्तों, सही मात्रा में न्यूट्रिशन नहीं लेते हैं। अगर आप सही मात्रा में न्यूट्रिशन नहीं ले पाते हैं तो वो भी आपके लिए सबसे बड़ा कारण है जो दिन में थका थका महसूस करते हैं, जिसके कारण आपको बहुत दिक्कत होता है और एनर्जी लेवल डाउन रहता है, जिससे आपको बहुत ज़्यादा नींद आती है। तो खासकर vitamin D, calcium, B twelve, carbohydrate और आयरन की कमी से आपको दिन भर एनर्जेटिक फील नहीं होता है। खासकर अगर आप आयरन की कमी हो गई तो आपको बहुत ज़्यादा थकान महसूस होती है। आयरन की कमी कैसे दूर कर सकते हैं तो आपको ये हम बताते हैं। दोस्तों, आयरन की कमी के लिए आप हरी सब्जी खाएं, अंडा, रेड मीट, आलू, टमाटर, बीन, कलेजी, ये सब लेंगे तो आयरन की कमी दूर हो जाएगी। दोस्तों, ये सभी हरी सब्जी में आयरन ज़्यादा होता है, अंडा, रेड मीट, आलू, ये सब खाने से आपकी आयरन की कमी दूर हो सकती है। लास्ट में हम आपको ऐसा ड्रिंक बताएंगे कि आप लेते हैं तो आयरन की कमी दूर हो जाएगी। दोस्तों, वीडियो के अंत में हम आपको एक ऐसा एनर्जेटिक ड्रिंक बताएंगे जिससे लेने से आपको ये थकान दूर हो जाएगी।
और जो थका थका महसूस करते हैं वो होगा नहीं। और तीसरा रीज़न है आपका डिप्रेशन या स्ट्रेस आना। दोस्तों, अगर आप दिन भर अपने आप को तनाव में रखते हैं क्या क्या होगा, कैसे होगा, कैसे पढ़ाई होगी, नो क्या है, ये सब अगर सोचते रहते हैं तो बहुत ज़्यादा और बहुत ज़्यादा अगर चिंता में रहते हैं तो इस दौरान जो हमारे शरीर का स्ट्रेस हार्मोन जो कार्डी कार्टी कार्डिलोज होता है, जो स्ट्रेस हार्मोन कार्डिलोज होता है, वो बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस होता होने लगता है, जिससे आपको बहुत ज़्यादा नींद आने लगती है और आप अपने आप को थका थका महसूस करते हैं। इसको दूर करने के लिए आप अश्वगंधा पाउडर ले सकते हैं। अश्वगंधा पाउडर आपका स्ट्रेस दूर करने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। मैं आपको आगे और बताऊंगा कि 10 दिन आप कोई अपना पूरा वर्कआउट ख़त्म करने के बाद 10 मिनट 10 दिन एक्सरसाइज करके देखिए, आपको एनर्जेटिक फील होगा। वो एक्सरसाइज भी हम आपको बताएंगे। सिर्फ 10 मिनट करने से आपके चेहरे पे ग्लो आएगा और आपको थका थका महसूस नहीं करेंगे। और चौथा कारण क्या है आपका जो थका थका महसूस करते हैं, एनर्जेटिक फील नहीं करते हैं, वो चौथा कारण है। दोस्तों, चौथा सबसे महत्वपूर्ण कारण है ये है हीमोग्लोबिन की कमी। हीमोग्लोबिन क्या करता है? ये ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करता है आपके शरीर में। अगर आपके शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी हो गई तो आपको ऑक्सीजन ठीक से नहीं ले पाएंगे। अगर आपकी बॉडी में ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाएगा तो आप दिन भर अपने आप को थका थका महसूस करेंगे, जिससे आपके बाल झड़ेगा, स्किन ग्लो नहीं करेगा और आपकी आंखों में भी दिक्कत होगी। तो हीमोग्लोबिन को आप कैसे बढ़ा सकते हैं? दोस्तों, लड़कों में हीमोग्लोबिन की मात्रा तेरह पॉइंट पाँच से सत्रह पॉइंट पाँच के बीच में होता है और लड़कियों में बारह से सोलह परसेंट हीमोग्लोबिन की, की मात्रा पाई जाती है। दोस्तों, अगर हीमोग्लोबिन की कमी हो गई तो आप ये चीज़ें खाइए: अनार, टमाटर, बीट, खजूर, तरबूजा, हरी सब्जी और चिकन और साग का उपयोग करने से आपके शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा कमी दूर हो जाएगी। और लास्ट में आपको एक जादुई ड्रिंक बताएंगे जिससे आप ये समस्याएं दूर हो जाएंगी और एक्सरसाइज बताएंगे जो आप बैठे-बैठे कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको बहुत ज़्यादा नींद आती तो आप अपना वर्कआउट, स्ट्रेचिंग, कूल डाउन सब करने के बाद आप आए ग्राउंड में, आपने स्ट्रेचिंग किया, उसके बाद अपना पूरा वर्कआउट ख़त्म किया, उसके बाद जब कूल डाउन हो जाता है उसके बाद 10 मिनट आप एक एक्सरसाइज कीजिए। वो एक्सरसाइज आपको है, आपको करना है जिससे आपको बहुत ही फ़ायदा होता होगा। एक्सरसाइज है अनुलोम विलोम और कपालभाति। दोस्तों, आप अगर अनुलोम विलोम और कपालभाति करते हैं, यह एक्सरसाइज अगर आप दिन प्रतिदिन एक्सरसाइज आपका वर्कआउट ख़त्म होने के 10 मिनट, वर्कआउट ख़त्म होने के बाद सिर्फ 10 मिनट करना है बैठे बैठे, करते हैं तो आपको ऑक्सीजन की कमी शरीर में नहीं रहती और आपके स्किन भी ग्लो करेगी। यानी कि जब आपके शरीर में ऑक्सीजन की कमी नहीं होगी तो आपको स्किन ग्लो करेगी और स्ट्रेस भी कम होगा। इससे आपका तनाव दूर होगा और आपकी दिन भर जो आप थका थका महसूस करते हैं वो आपका दूर हो जाएगा और बस आपको अपने अंदर एनर्जेटिक फील होगा। ये एक्सरसाइज सिर्फ आप 10 दिन करके देखिए, आपको अपने आप इसका फ़ायदा मिलेगा। प्रतिदिन एक्सरसाइज सारी वर्कआउट ख़त्म होने के बाद 10 मिनट अनुलोम विलोम करना है, इससे आपको एनर्जेटिक फील होगा। और अनुलोम विलोम के दोस्तों बहुत फ़ायदे हैं, वो आपको इसलिए प्रतिदिन 10 मिनट अनुलोम विलोम करना है अपना टाइम निकालने के बाद, और आप पूरा दिन अच्छे से रह सकते हैं। तो दोस्तों अगर अनुलोम विलोम करते हैं तो आप अपने आप को एनर्जेटिक फील करेंगे, नींद नहीं आएगी। और दोस्तों जो हमने बोला था लास्ट में जो जादुई ड्रिंक बताने वाला था वो है गुड़ और पानी। हाँ दोस्तों, गुड़ और पानी एक ऐसी जादुई ड्रिंक है जिसे आप खाली पेट में खाइए। अगर आप खाली पेट में गुड़ और गुड़ खाते हैं और पानी पीते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। गुड़ में अच्छी मात्रा में आयरन रहता है, तो आप उससे आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा थकान जो आता है वो हीमोग्लोबिन को बढ़ाता है, आयरन की कमी दूर करता है। इस गुड़, इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। और आप गुड़ का सेवन करते हैं तो आपकी बॉडी में हीमोग्लोबिन की कमी कभी नहीं हो सकती, इसलिए आप लोग गुड़ का सेवन ज़रूर कीजिए खाली पेट। और नेक्स्ट है, और अगर सुबह ग्राउंड जाने से पहले दो से तीन खजूर ले सकते हैं, वो भी आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाले। तो दोस्तों दो से तीन खजूर ले लीजिए, या गुड़ खाली पानी खाली पेट में लेना है, गुड़ और पानी। तो दोस्तों ये अगर एक्सरसाइज करते हैं तो आपको कभी थकान नहीं होगा। सबसे पहले है आपको गुड़ और खाली पेट में गुड़ और पानी लेना है, ग्राउंड जाने से पहले खजूर लेना है, और आपको अनुलोम विलोम और कपालभाति का एक्सरसाइज करना है। दोस्तों अगर ये आप करते हैं तो आपका जो नींद है, नींद गायब हो जाएगा, थकान जो है वो भी दूर रहेगी और आप अपने को दिन भर एनर्जेटिक फील कर पाएंगे, जिससे आपकी ये दैनिक दिनचर्या बहुत ही अच्छी रहेगी। दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट के माध्यम से बताएं, और आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि ऐसे वीडियो और आप तक सबसे पहले पहुंचें। जय हिंद।